बस एक लड़ो रुजाना सरदी में खा लो, कमर की दर्द, जोडो की दर्द, सरीर में किसी परकार का इंफेक्शन हो या बिमारी होने वाली हो या हो गई हो, सारे परिशानी होगी आपसे दूर. तो यहां पर लिए हैं 200 ग्राम राव टर्मेरिक हल्दी से कच्ची हल्दी बोलते हैं, और यह ठंडी को मौसम में ज्यादा तर मिलती है कच्ची हल्दी, यह देखने में बिलकुल अद्रक की तरह दिखती है, मोटी मोटी, और इसी कलर अंदर से काटेंगे तो पीला रहेगा, इस तरह से कच्ची हल्दी होती है, और यह बहुत अच्छी होती है, और इसे छीलेंगे तो बिलकुल हाथ आपका पीले हो जाएगे, इतना डार्क होंगे की यह छूटेंगे भी नहीं धोने से, तो दो-तीन दिन तक तो हाथ पीले रहेंगे, उसके चीलने और बनाने में, तिस तरह से पहले हल्दी को आप स्क्राइब करते हुए चाकू से छील लीजिए, अराम से छील जाएंगे और हल्दी छीलने में पूरे हाथ पीले हो गए हैं, छीलने के बाद हल्दी को धो लेंगे, इसमें छील के लगे होंगे, वो धूल जाएंगे, और इसे थाली में रख को छील कर इसे छोटे-छोटे पीस में काट लें फिर इसे ग्राइंड करें बड़े-बड़े आप इसे ग्राइंड करिएगा तो अच्छे से पीसेंगे नहीं छोटे-छोटे गुठली रह जाएंगे तो इसे अब हम जार में डाल कर इसे दो से तीन बार बैच में इसे हम पी प्रश्कना हो जाना चाहिए देखे और चोटे-चोटे का दो पीश रह भी गये हैं तो इसे द्वारा डाल कर इसे पीश लेंगे हल्दी को तो हमने सारे हल्दी को पीश लिया है जार को दो कर डाल देंगे साथ में पानी अब चलते हैं गैस की तरह ते हैं गैस पर कड़ाई रखा है गर्म होने के लिए हाई फ्लेम पर गैस को गर्म कर लिया है और चार से पांच मत देशी घी डालेंगे और यह लड़ू ना देशी घी में ही बनती है तो अच्छा बनता है और ज्यादा यमी लगेगा और सारे कच्छी हल्दी पिसा हुआ वो डाल देंगे घी में जब परड़ी करें तो चीटें लो च मारा किकिंट जब और ज canopy कर देंगे और ऐसे चलाते हुए भूंदेंगे हल्दी को लाल ओने तक लिकiselर नहीं हो यहाँ फुनाई करना है थे लाल से अगर ध्यूसे उद यह से घी नहीं है इसकी हर्डू कड़वा लगेगी खाने में जो हल्दी को कम से कम आप 40-45 मिनट भूने और यहां पर कुछ ड्राइफूट्स लिए हैं जिसे लड्डू बनेगी तो और हिल्दी बनेगी तो हैं पर बदाम लिया है और गोंद लिया है ठंडी में घोंद खाना चाहिए और काजू लिया है आप अपनी पसंद से ड्राइफ डेशी घी डालेंगे और सबसे पहले मखाने को हम इसमें रोश्ट करेंगे घी के साथ से चलाते होए मुद्व होने तक मखाने को दो से 3 मिनट भूनेंगे अच्छ अच्छ से क्रिस्प हो जाए इस तरह से तूटने लगे तो कि मखाने क्रिस्प हो गए हैं तो इसे हम अलग प्लेट में निकाल लेते हैं इसे जादा नहीं करना है तो जल जाएंगे और मखाने कड़वे हो जाएंगे और एक दो चमच डालेंगे फिर से इसमें घी कराही में और इसमें डालेंगे बदाम काजू अगर और भी आप इसमें ड्राइफूर से एड़ करना चाहते हैं तो और एड़ कर सकते हैं इसमें अपना पसंद से और इदर हली भी जले नहीं इसे चला लेंगे तो यहां पर बदाम और काजू भून गये हैं इसे ज्यादा नहीं भूनना है तो कड़वे हो जाएंगे उसे निकाल लेते हैं और इसी कराही में एक बाहर निकालने में मुश्किल होता है साथ में इसी तरह से भून लेते हैं एक साथ भून जाएंगे इसे निकाल लेते हैं और अब इसमें डाल देंगे दो से तीन चमच घी और इसे अब हम इसमें गोंद फ्राइ करेंगे तो गोंद को फ्राइ करते समय घी जादा नहीं डाल बड़े वाले हैं तो इसे फ्राय करने था टाइम लगता है और लो करकर ही भूनें क्योंकि अंदर से गुंद कच्छी रह जाएगी अगर हाई फ्लेम पर भूनेंगे सारे ड्राय नट्स बूंज गया है और ठंडी भी हो गई है अब तो अब एक करकर हम सारे ड्राय नट्स को ग्राइंड कर लेंगे तो सबसे पहले मखाने को ग्राइन कर लेते हैं मखाने को डाल कर इसे हम ग्राइन कर लिया है तो हलका मोटा साही रखा है जादा बारिक पॉडर भी बनाया है और लडू में हलका मोटा ही अच्छा लगता है और अब बदाम और काजु को भी grain कर लेते हैं ढाल कर तो इसी के साथ निकाल लेते हैं पलेट में तो गी के बज़़े से हलका से चिपक गया है जा़ में तीसे स्पून से निकाल लेते हैं और इस तरह से देखिए नजादा बारिक है नजादा मोटा है तो लड़ू में बहुत यमी लगता है इस तरह से बनाएंगे तो और अब गोंद को भी हलका सा क्रेस कर लेती हैं पैल्स मूट पर अगर आप इस गोंद को छोटे-छोटे पीस में आगर आपको खाना लड़ू म लाल हो गई है भूनते हुए तो इसे हम कटोरी में निकाल लेते हैं और इसमें दो चमच घी डालेंगे और अब गोड डाल देंगे गोड को छोटे-छोटे टुक्रे में तोड कर लिया है ताकि जल्दी से मिल्ट हो जाए और जो गोड लिये हैं चार लड़ू को हम छोटे पर भूरू हो गई है जला लेंगे हैं अच्छे से स्योबाल भी आगई है गोड में तो चलाते रहेंगे ताकि हो डाल लेंगे भून कर जो निकाल कर रखे थे हल्दी को डाल कर इसे हम 2-3 मिनट टेक हल्दी और गूर को पकाएंगे अच्छे से लड़ू में टेस्ट आता है आप इसे हल्दी डालने के बाद 2-3 मिनट जरूर पकाएं और साथ में डाल देंगे सोंट का पॉडर एक चमच से ड्राइज जि बनकर छूंट करें में सारे ज चीजह को में पको लगरा होगा ट्राइज जिंदे रखा हुआ कड़ा है और पर हमें एक कड़ करेंगे तेहां पर जल्ली जल्ली हाथ चलाना होता है क्योंकि जल्ली से गूर्ट ठंडी होती है और जमने लगती है गूर्ट लड़ू नहीं बनती है तो इसे हम ठंडा होने के लिए इसे ठाली में निकाल लेते हैं ताकि ये जल्दी से ठंडी हो जाए हलका सा ताकि लड़्डू बना पाएं इसे अच्छे से और मिक्स कर लेते हैं ठाली में कडाई में बनने ही रहा था तो इसे पून से इसे मिक्स कर लेते हैं क्योंकि अभी गर्म है तो आपको अगर एक साइज की लड़ू बनाना है तो आप कोई भी छोटा सा कप या कटोरी ले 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 उसे आप नापकर आप इसे लड़ू बना सकते हैं तो आपके लड़ू एक साइज की बन देगी लड़ू इस तरह से हमने लड़ू बना लिया है और लड़ू बनाने के काम बहुत जली जली करना हुआ क्योंकि यह बहुत जली ठंडी हो जाती है तो लड़ू बनती नहीं है तो इस तरह से कब से आप लेकर लड़ू बांदेंगे तो आपका एक साइज की लड़ू बन देगी तो हमने दो लड़ू कब से बांद कर दिखा दिया है इस तरह से सारे लड़ू बांद लिजेगा ताकि आपका एक साइज की लड़ू बन जाए तो अब हम अपने लड़ू आपको जली-जली बान कर दिखाती हूँ ताकि हमारे जो लड़ू का बेश है वो ठंडी न होई अगर वाई चांस लड़ू बानते इसकी बेश ठंडी हो गई हो लड़ू नहीं बंध रही हो कड़ाही में डालकर हलका सा गर्म कर लिजेगा तो आपकी लड़ू पूरी बंध जाएगी हलका सा गर्म करने पर दे लिजे मैंने पूरे लड़ू को बांध लिया है अब पूरे एक साइच की लड़ू बंधी है और इससे हम तोड़ कर दिखाती हूँ किती सौप्ट बनी है अंदर से पारे लड़ू पूरी तरह से ठंडी हो गई है यह देखे तोड़ कर दिखाती हूँ किती सौप्ट बनी है हाथ लगाती ही तूट जा रही है यह देखे इससे पूरी तरह से ठंडी होने पर डब भर कर रख लीजे आप एक से दो महीना तक खा सकते हैं, खराब नहीं होगी, और एक लड़ू डेली खाये, आप क्यम्मूटी बुष्ट होगी, सरीर में किसी परकार की इंफेक्शन, शूजन, वो भी धीरे धीरे ठीक होने लगेगा.